नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज ने एक नई वैकेंसी के साथ और इस वीडियो में उस वैकेंसी से संबंधित डिटेल से बात करेंगे, तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखिए। और इसकी Notification की अगर आपको PDF चाहिए और इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आगे बात करें तो ये जो वैकेंसी है वो डॉक्टर वैशंपायन स्मृति शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय सोलापुर के द्वारा निकली है। सोलापुर मुख्य रूप से महाराष्ट्र के अंदर पड़ता है, तो ये जो कॉलेज है और ये जो वैकेंसी है वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट के अंदर ही होने वाली है। आगे बात करें तो इसमें ये जो पोस्टें हैं वो पैरामेडिकल और Staff Nurse पे होने वाली हैं। तो सबसे पहले आईसीयू इंचार्ज डॉक्टर की एक पोस्ट है, फिजिशियन की चार पोस्टें, एनेस्थेसियोलॉजिस्ट की चार पोस्टें, मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पर सत्तर पोस्टें हैं। उसके बाद हेड नर्स की एक पोस्ट है। इसके लिए अगर आपने एमएससी कर रखी है क्रिटिकल केयर के अंदर तो पाँच साल का एक्सपीरियंस, और इसके अलावा अगर आपने एमएससी कर रखी है कोई अदर स्ट्रीम से तो सात साल का एक्सपीरियंस, अगर बीएससी नर्सिंग कर रखी है या बीएससी कर रखी है तो दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आईसीयू के अंदर। अगर जीएनएम कर रखी है तो भी दस साल का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। तीस हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट रहेगी। इंचार्ज सिस्टर आईसीयू की टोटल तीस पोस्टें हैं। इसके लिए MSc in critical care intensive के केयर के अंदर करके तो तीन साल का एक्सपीरियंस, बीएससी के अंदर कर रखी है तो सात साल का एक्सपीरियंस, और जीएनएम के कर रखी है तो सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आईसीयू के अंदर कार्य करने का। पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट रहेगी। उसके बाद Staff Nurse की टोटल एक सौ बीस पोस्टें हैं। इसके लिए अगर आपने बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम कर रखा है और तो अप्लाई कर सकते हैं। बीस हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट मिलने वाली है और यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है उनको प्राथमिकता दी जाएगी। अब इसमें ये कहीं नहीं लिख रखा है कि कहाँ का आपके पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, लेकिन प्राथमिक रूप से देखा जाए तो ये जो वैकेंसी है वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा है, तो महाराष्ट्र के जो लोकल कैंडिडेट्स हैं उनको प्राथमिकता यहाँ पर दी जाएगी। उसके बाद आईसीयू टेक्नीशियन की दो पोस्टें हैं, एक्सरे टेक्नीशियन की चार पोस्टें हैं, लैब टेक्नीशियन की छः पोस्टें हैं, ईसीजी टेक्नीशियन की चार पोस्टें हैं, फार्मासिस्ट की एक पोस्ट है, स्टोर ऑफिसर की दो पोस्टें हैं, क्लास फोर वर्कर की सौ पोस्टें हैं और सिक्योरिटी की छः पोस्टें। ये भी आप देख सकते हैं इसकी PDF डाउनलोड करके। इनके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और क्या क्या इनकी पर मंथ पेमेंट रहने वाली है। आईसीयू टेक्नीशियन के लिए B P M T in ICU के अंदर सत्रह हज़ार रुपये per month payment. X ray technician के लिए डिग्री या डिप्लोमा एक्सरे टेक्नीशियन के अंदर सत्रह हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट रहेगी सभी पोस्टों के लिए। और लैब टेक्नीशियन के लिए बीएससी या डीएमएलटी का डिप्लोमा होना चाहिए और ईसीजी के लिए बीएससी डिग्री होनी चाहिए और फार्मासिस्ट के लिए बी फार्मा या डी फार्मा का जो कोर्स होता है वो किया हुआ होना चाहिए। इस प्रकार देख सकते हैं।
आगे बात करें जो इच्छुक उम्मीदवार हैं वो अठारह सात दो हज़ार बीस से लेकर बाईस सात दो हज़ार बीस तक अपना एप्लीकेशन फॉर्मेट शाम को पाँच बजे तक भेज सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्मेट है वो आगे हम वीडियो में दिखाने वाले हैं, उसको डाउनलोड कर लीजिए, पूर्ण रूप से फिलअप कर दीजिए और आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अटेस्टेड करके उनकी एक स्कैन कॉपी ले लीजिए और एक PDF बनाकर इस ईमेल आईडी पर सेंड कर दीजिए। और ये जो वैकेंसी है वो कोविड उन्नीस ब्लॉक के लिए होने वाली है, जो कॉन्ट्रैक्ट बेस की रहेगी, परमानेंट नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी है। इसकी ऑफिशियल साइट है, इसकी ऑफिशियल साइट आप हमारे Telegram चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। और जब भी आप एप्लीकेशन भेजते हैं तो उसमें application for the post of post का नाम ज़रूर लिखिएगा और पूर्ण रूप से फिलअप करके अपने साइन करके ज़रूर भेजना, वरना रिजेक्ट कर दी जाएगी। और ये बाईस सात दो हज़ार बीस से पहले पहले सेंड करनी पड़ेगी आपको। ये है इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट। एप्लीकेशन फॉर्मेट देख सकते हैं, इसको डाउनलोड करना है आपको, पूर्ण रूप से फिलअप करना है और फिर ईमेल आईडी पर आपको सेंड कर देना। ये पूरा पूरा एप्लीकेशन फॉर्मेट ये देख सकते हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्मेट आप हमारे Telegram चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से या इसके ऑफिशियल साइट से प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।